जीत राई जिक्ञार नमोता ही जाते भई अरहनता दिमाहार करिमंगल करियो महार रंत करन क्यों कार जाते मिले समाज सब पावे निजपद राद हमने प्रस्तावना पढ़ने के लिए काता सेकंड यर से इमान दाज इसे में पूसना चाहता हूँ कितने बच्चे ऐसे हैं जिनोंने पूरी नहीं पड़ी सेकंड यर से सबने पड़ी तुमने नहीं पड़ी खड़ो क्यो भाई नहीं क्यों रह गए तबी तो तुम खड़े हुए हो कारण फूल चुराओ क्या चलो कल पूरा करना इसके अलावा और कोई समने पढ़ लिया खड़े हो भई खड़े हो मुक्षवां प्रकास सकर इक ग्रंत कोनसी भासा में लिखा गया है पढ़ाये ना, प्रस्तावना तो उस्य से तो पूछ रहा हूँ प्रस्तावना कि बाहर से नहीं पूछ रहा हूँ तुम दर्ज भासा में तुम, खड़े हो, खतवली ब्रजभासा में लिखा कि इसको कैसे सिद्ध कर सकते हो यह बात भी वहाँ लिखी गे चलो ठोटर मल लिए कि मृत्यू कब हुई सन नहीं? उमर सन तो हम अपिक्षा भी नहीं करते आपसे किसने बताया? बताया किसने? किसने बताया? तुमने? किसने बताया? जिसने बताया वो इमें अंदर से खड़ा हो जाए खड़े हो खड़े हो यह तुमारा मित्रे का शत्रू पूछ रहा हूं मैं जो पूसन उसका जवाब दो यह तुमारा मित्रे का शत्रू ऐसा सहारा देगे तुम उसको तकलीप में डाल रहे हो तोडरमल जी की जो मुख्य रचनाय हैं उनके नाम बता सकते हो और और ऐसा है आज का दिन मैं फिर छोड़ रहा हूँ बठो मैं अपेक्षा करूँगा कल आप वापस एक वार रेपेड डिडिंग करें प्रस्तावना की और इस टाइप की चीज़ों को नोट डाउन करें प्रस्तावना पढ़ने का मतलब क्या था पढ़ी तो उसमें से कुछ चीज़ हम पूछे तो बननी चाहिए ना सामाने रूप से जैसे लेखक का परिचय है गरंथ का परिचय है गरंथ की विसेवस्तू यह सामाने चीज़े है यह आपसे हम पूछे तो आपको बननी चीज़े ठीक है यह चलो आप रस्तावना पढ़टाओ देखो हम क्या क्या पूछ सकते हैं आपसे टोडरमल्ली के समय जैपुर की परिशिती कैसी थी ठीक है इसके बाद आप आजाओ टोडरमल्ली का परिशय टोडरमल्ली के परिचे में चार-पांच बाते ध्यान रखने की हैं एक तो जीवन माने एक व्यक्तित और एक कर्तित व्यक्तित में जन्मिस्थान जन्म समय का निर्णे उनके समलोग पैत्रे कुछ परिवार का बर्णन मिलता हो तो वो बर्णन बहुत है उनका व्यक्तितो का परिचे और कर्तितो के परिचे में उन्हें ने जो रचनाएं की हैं उन रचनाओं के नाम और संभव तो थोड़ा था उनका परिचे ठीक है फिर मुक्षान प्रकासा ग्रंथ की विशेस्ता है जो कुछ इसमें बताई गहीं है इतनी चर्चा आपको ग्यान में लेनी चाहिए जब आप प्रस्तावना पढ़ है तो इसे एक ख्याल में आता है कि आप पराधी नहीं काम करते हो साधीन काम नहीं करते है आप लोग चलो भाई प्रयोजन सिद्धी है न मुक्षमार प्रकाशक पहला अधिकार पेज नमबर साथ तीसरा पेरग्राफ यहां कोई कहे कि इनके द्वारा ऐसे प्रयोजन की सिद्धी इस प्रकार होती है अरहनतादिक से प्रयोजन सिद्धी का प्रकारण है पहले मैं अपनी बात कर लेता हूँ फिर अपने इसको पूरा पढ़ लेंगे ठीक है क्योंकि वो पढ़ो फिर बीच में रोको फिर विस्तार करो फिर रोको फिर विस्तार करो की वजाए या तो हम पहले पूरा पढ़ लेंगे फिर विस्तार करेंगे या पहले विस्तार करेंगे फिर पढ़ेंगे फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है अरहनतादिक से जो प्रयोजन की सिद्धी है उसमें मुख प्रयोजन तो भीतरा विज्ञानता की प्राप्ती है और बीत्राग विज्ञानता की प्राप्ति को तीन एंगल से उसने उहां घटित किया है ठीक है क्या नाम दीकांशू देवान सिविर सही मोजग अब याद उसी नाम से हमें आद आती है ध्यान से सुनना कि बीत्राग विज्ञानता यह मुख्य प्रियोजन है तो बीत्राग विज्ञानता की सिध्धी कैसे होती है कि उन्होंने परणामों के आधार से इस बात को खड़ा किया तुम लोग आगे क्यों नहीं आते हैं इस फीछे के बढ़ते हो इस बेंचिपे भी है कहा दिकत है आजो तुमसें दिखाई तो दो गए यह तो बिंदू जैसे दिखाई जेते हो क्या किया रहा था हाँ के बीत्राग विज्ञानता रूफ प्रियोजन की सिध्धी उन्होंने परणामों के आधार से सिध्ध करने की कोशिस की के परणाम तीन प्रकार के संकलेस, बिशुद्ध और शुद्ध बीत्राग विज्ञानता तो शुद्ध परणाम रूफ है तो अब शुद्ध परणाम तो अभी होंगे नहीं क्योंकि सुद्ध परणाम तो आत्मा में लीनता का नाम है या कसाय रहज परणती का नाम है और ये तो शुब्भाव है तो के अरहनतादिक की भक्ती से तीवर कसाय के परणाम बदल करेके मंद कसाय रूप होते हैं तो तीवर कसाय कम हो गई ना मंद कसाय रूप हो गई तो उतनी भी तरापता हुई ऐसा समझ लो एक एंगिल की बात हैं बासों में ये बात सर्वताव ऐसी नहीं है जैसी होनी चाहिए लेकिन दूसरा एंगिल कि जब मंद कसाय रूप परणाम है तो मंद कसाय रूप परणाम से हमें अपने कल्यान का परणाम पैदा होता है मैं अपना हिट करूँ ऐसी इक्षा हां में पैदा होती है तो अभ्य उसके लिए कारण है तो अपने प्रिवजन की सिध्धी के लिए कारण है तो कारण का कारण है ऐसा भी कह सकते हैं फिर जो महत्पूंड वाते कि तत्काल ही अरहंतादिक की भक्ती से प्रणामों में शांती आती है कर्षाय मंद हुई न ये प्रयोजन है इसलिए भीटरा विध्यानू प्रयोजन की सिध्धी तो होती जिसकी चर्चापन ने कल तीन प्रकार से की थी आप चाहो तो दो पेराग्राफ में फिर से आप नजर डाल के पढ़ लेना बाद में देखो आपको करना यह चाहिए जो प्रकारण पढ़ाया जाना है उसको एक बाद पढ़ कि आना चाहिए फिर पढ़ने के ततकाल बाद आज नहीं तो कल उस प्रकारण को बापस देखना चाहिए उससे क्या होगा कि आपके मन में जो प्रसन पहले पैदा हुए फिर क्लास हुई और उसके बाद फिर प्रसन या तो समाधान हुए और नए प्रसन पैदा हुए तो वो चीजों का समाधान होकर कि वो विश्य आपको पक्का होगा नहीं तो आपने कक्षाई में खोला और कक्षाई में बंद किया जो बहुभाग विद्धार्थी करते हैं तो उसे उन्हों कुछ हासिल नहीं होता हासिल होने होगा जो पहले पढ़ेंगे और बाद में पढ़ेंगे और यही आपका अभी काम है अभी तो आपके आज दूसरी पढ़ाई का समय भी नहीं माने सुरुवाद भी नहीं हुए अभी तो पढ़ाई की इसलिए आपके आज अभी तो सारा समय इसमें लगाने के लिए तो आप जित्ता इन विशों की तरियरी अभी गहरा ही जिर कर लोगे उतना अच्छा रहेगा आपको एक बात अब दूसरी जो महत्पून बात जो तोडरमल जी के लिए मोक्षान प्रकासक की सेली से एक अलग हटकेवी बात है भी कहते हैं कि किसी को बीतरा विज्ञानता तो नहीं चाहिए ओ भाई पीछे किसी को बीतरा विज्ञानता तो नहीं चाहिए लेकिन दुनिया में जिसको सुख समझा जाता है ऐसा पंचिंद्री के विशे चाहिए लोगे किक्षाओं की पूर्ती चाहिए जी अरहंत भग्वान से होती है के नहीं जह बताओ तुम तो है यह प्रस्न है कि बीतरा विज्ञान रूप प्रियोजन की सिध्धी तो होती है यह जान ली लेकिन लोगे किक्षा रूप प्रियोजन की सिध्धी भी होती है के नहीं इस प्रस्न का जवाब देो कोई सामाने विद्वान होता तो यह कहता है यह बात नहीं होती लेकिन तोडर मल जी ने इसको सिद्ध किया के होती है कि तुम चाहते हो ना कि अरहंतादिक के माध्यम से हम कक्षा में फस्त आ जाएं अरहंतादिक की पूजन से हमें समलो अच्छी नौकरी लग जाए जो जो जिसके प्रियोजन हो तो उसकी पूर्टी होती है के नहीं कि तोडर मल जी ने इसको उतर हां में दिया के होती है कैसे कि उसको भी उन्होंने परडामों के आधार से गटाया कैसे कि यह जो सब काम मन माभिक काम हो जाना यह पुन्य का उदय है का पाप का उदय है पुन्ने के उदय का परचा है ना और जो हम सोचें वो न हो वो क्या है सीजी से हमाने परिवास यही है ना हमने चाहा कि सब लोग हमाई बात माने सब हमाई जय जय कार करें और सब हमाई जय जय कार करें तो पुन्न का उदय मिट्टी में हाथ डालें और सोना बन जाए पुन्य का उद्धै और सोने में हाथ डालें और मिट्टी बन जाए बराबर तो अनकूलता लोकेक में पुन्य के उद्धै से होती है और लोकेक प्रतिकूलता पाप के उद्धै से होती है एक एक बाद लोक़रते जाओ अब के पुन्य किस्से होता है और पाप किस्से होता है के जो मंद कसाय रूप परणाम है जिनको हमं देव पुझा गुरू पासती रूप परणाम कहते हैं ने देव भक्ती पासने पुन्य करने के लिए पुन्य करेंगे तो पुन्य बंदेगा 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 तो पाप बंधेगा, पाप बंधेगा, तो पाप उदय में आएगा सामान गड़त की व्याख्या यही है ना अब देव पूजा क्या है? शुभाव, मंद कसाय के प्रणाम तो शुभाव करेंगे, तो क्या बंधेगा? पुन्य बंधेगा अब पुन्य बंधेगा, तो ओदय में क्या आएगा? पुन्य के चक्रवर्ती जो होते हैं, वो कौन होते हैं? पुन्य शाली लोग के पाप साली लोग? है ना? बने जो लोके कनकूलताओं के जो साधन है वे पुन्य आत्माओं को मिलते हैं कि पाप आत्माओं को सामान वे अख्या ऐसा ही है ना तो देव पूजा गुरु पास्ती ये सब शुभाव हैं मंद कशाय के परणाम है मंद कशाय के परणाम करने से पुन्य बंधता है पुन्य बंधता है तो पुन्य उदय में आता है इससे विरुद्ध चार कसा है पांच पाप साथ विशन इसके परणाम क्या है पाप के परणाम है तो यह करेंगे तो क्या बंधेगा पाप बंधेगा पाप बंधेगा तो उदय में क्या आएगा पाप अधे में आएगा परावर बात है ना तो हम पाप करेंगे तो पाप बंधेगा पाप बंधेगा तो पाप अधे में आएगा तो पाप के फल में क्या मिलेगा कि लोके कृत्पूलता है मिलेगी जहां जाओगे वहां धक्ये खाओगे ठीक है अब तो अरहनतादिक की भक्ती से होता है कि नी प्रसन तो यह है कि होता है ना कि शुभाव उरु परणामे सुभाव से पुण्णे बनता है पुण्णे के ओदय में मंद कशाय के परणाम से सब अनकूलता है मिलती मिलती है मिलनी चाहिए क्यों नी मिलनी चाहिए लेकिन जो टोडरमल जी का परंतु है ना यहां परंतु लगाओ टोडरमल जी का परंतु समझते हो क्या नई परंतु माने अब तक जो कईती सब जीरो असली बाद सुनो परंतु इसका आर्थ है परंतु कि अरहनता दिक्ती भक्ती से पुन्य बंधता है उसे लोकिक सुख़धाई मिलती हैं परंतु परंतु बाने अब तक जो कही वो जीरो अब सुनो असली बार अब मैं आप से पूछता हूँ अब सुनना टर्निंग पॉंट जो इस प्रक्रण का सार है कि अरहनतादिक की भक्ती लोकिक इंद्रियों के विशियों की कामना से करना ये कौन सा भाव है समझ में आई प्रसन समझ में आया है के नहीं लोकिक कामनाओं की इक्षा से अरहनतादिक की भक्ती करना हमाई घर में शांती हो जा इसलिए सांती विधान कराना ये परणाम कौन सा परणाम है मन्द कशाय रूप के तीवर कशाय रूप पुन्ने रूप के पाप रूप शोभ के अशोभ समझे गए के लोकेक अनकूलता की कामना से अरहनतादिक की भक्ती यह पाप परणाम है और केवल पाप परणाम नहीं है इत्महापाप परणाम है पापका बाप रूप परणाम है पापका बाप मने मिठ्यात तो क्यों? मिठ्यात रूप परणाम क्यों है? विद्ध्वान बैठे हो न सब सामने इसलिए पूछ रहा हूँ क्यों मिठ्यात रूप परणाम क्यों है? बे किसी के कुछ लेते देते हैं ही नहीं और हम उनसे जबर सी डिमांड कर रहे हैं का भईया दे दो एक बार दूसरी बात उन्होंने तो उसको पागलपन समझ के छोड़ दिया उन्होंने तो उसको मूरकता समझ के छोड़ दिया अब उन्ही के लड़के बच्चे उनसे करें कि हमें देदो ऐसी वात होगी के नहीं तुम उनके भक्तों हो तो जो वात उन्होंने अपने लिए अच्छी नहीं समझी जो वात उन्हों स्वयम के लिए अच्छी नहीं समझते वे अपने भक्तों के लिए कैसी अच्छी समझेंगे जिनको तुम जाने तुच्छ जान वे उन्हें मानते इसका नाव मिठ्थात इसका नाव मूरकता एक द्रब दूसरे द्रब का कुछ करता नहीं है अरंत भक्वान किसी का लेते देते नहीं है देव का अवणवाद है समझें इस सच्छे देव का सरुक का अज्ञान हो गया ना कि भी जैसे नहीं उनको बैसा माना कि जिनेंदर भक्वान किसी को ना सुखी करते ना दुखी करते उनका बैसे कंसेप्ट है जिनेंदर्सन की थीम तो यहां से खड़ी होती कि वीत्रागी और सरवग्य है और हम उनसे कह रहें कि भगवान थोड़ी सी दयादस्टी रखो अरे वे दयादस्टी जिनोंने खतम कर दी उनसे तुम दयादस्टी की बातें कर रहे हो तो यह देवी के सुरूक का इसलिए महापाप है तो अब बापस उसी गड़त पर आजाओ कि पाप करोगे तो का बंदेगा पाप बंदे का तोदे में का आएगा इसलिए अरहनतादिक की भक्ती लौकिक प्रयोजन के अर्थ करना योग्य नहीं है क्योंकि वह महापाप रूप होने से तीवर पाप का बंद की जनक ही है उससे कोई पुण्य नहीं बनता फे और कहूं तो इससे निक्रिस्ट पाप बंदता है अर्थन तादिक की भक्ती लौकिक प्रयोजन से करने से क्यों? क्यों बनता? तुम सेड़ जी के यहाँ सो रुपे मांगने जा तो समझ में आती है तुम आगर कोई भीक मांगने आया उससे को तिरे पाद दस रुपे हैं क्या आया तो कैसा लगे? यह मूरकता का बेवार है के नहीं? तो जिनके दरवाजे पे यह टंगा है कि मैं किसी को ना देता हूँ ना लेता हूँ ना किसी से सुखी होता हूँ ना किसी से दुखी होता हूँ उन्ही के घर में जाके कह रहे हैं कि महराज हमें सुखी कर तो हम दुखी है और जिनके दरवाजे का टेग लाइन यह है कि एक दरव दूसरे दरव का करता धरता नहीं है कोई द्रव बस्तुओं के सद्भाव या भाव से सुखी दुखी नहीं होता है सुखी दुखी होता है तो अपने कसाय परणाम से होता है सुखी दुखी होता है तो अपने स्वरूप के विस्मरन से होता है उनके दरवाजी की टेक लाएन है तो उसकी बात तो तुम उन्हां कर नहीं रहे तो तुम यह कह रहे कि महराज में 6 घंड़ की विभूती दे दो ठीक है इसलिए लोकिक प्रियोजन सहित अरहनत आदिक की भक्ती करना यह पापबंध का कारण है इसलिए उस प्रियोजन की सिद्धी नहीं होती लेकिन जो अपना मन अरहनत आदिक की भक्ती में लगाता है जो अपने प्रणामों को देवसास गुरू के प्रति समर्पित करता है जो है ना भक्ती के दो प्रियोजन है कि अस्थान का राग का निसेद और सुद्धता की प्राप्ती कि जब तक उसकी प्राप्ती नहीं हो रही जब तक का करें महराज कि मंद कसाय के प्रणाम में रहना सेष्ट है वो निची के प्रणाम में हम जाना नहीं चाहते है उपर का प्रणाम मिल नहीं रहा तो का करें कि इसलिए जब तक तुम्हां मंदिर में टाइम पास कर रहा हूँ जो ऐसा भक्ती करता है उसको निश्चित रूप से सातिश्य पुण्य का बंध होता है और करनानेों कि इस बात की गवाही देता है कि ऐसे पुण्य के इस्थान छंसार में किनको रिजर्व हैं कि वो ऐसे चकरवर्ती बनते हैं बे तीठंकर बनते हैं बे काम्देव बनते हैं माने जितने बड़े बड़े समलों लोकेक बैभाव के पद हैं वे सब ऐसे लोगों के लिए ते जर्वें बिशुद्ध भक्ती करने से तो भक्ती करने से जब परमार्थ की बात हो रही है वहां स्वार्थ की क्या बात करें इसकी क्या बात करें लेकिन वो सहज मिलती है तो फिर इसका आर्थी होना योग है के नहीं कि इसकी एक्ष्य ही नहीं है इसका आर्थी होने का कोई सवाल है ही नहीं प्रियोजन से एक पर दस्ती रखे करेंगे तो गारंटेड नहीं मिलेगी लेकिने जो अरहन तादिक की भक्ती करते हैं उनके जीवें में पुर्णने का उद्य सहजी देखा इस पूरे प्रक्रण का सहार है अब पढ़ो पढ़ भाई इन दौर अतिशय नाम ना सातिशय कने से बज़े से में अतिशय अब सेकंड दियर तका के तो सातिशय यहां कोई कहे कि इनके द्वारा ऐसे प्रवजन जो बात कही ना उस अंदर में अब इस पूरे प्रक्रण को उपियो पूरबग देखना ऐसे प्रवजन की तो सिद्धी इस प्रकार होती है परंतु जिससे इंद्रिय जनित सुक उत्पन्न हो तथा दुप का विनाश हो ऐसे भी प्रवजन की सिद्धी इनके द्वारा होती है या नहीं उसका समाधा है जो अरंतादिक के प्रती इस्तवन आदी रूप विशुद्ध परिणाम होते हैं उनसे अगातिया कर्मों की साता आदी प्रकृतियों का बंद होता है और यदि वे परिणाम तीवर हो तो पूर्वकाल में जो असाता आदी पाप प्रकृतियों का बंद हुआ था उन्हें भी मंद करता है अथवा नश्ट करके प्रकृति रूप परिणमित करता है हो जाती है इस प्रकार इस प्रयोजन की भी सिद्धी उनके द्वारा होती है अथवा जिन शासन के भक्त देवादिक हैं वे उस भक्त पुरुष को अनेक इंद्रिय सुख की कारण भुच सामगरियों का सैयोग कराते हैं और दुख की कारण भुच सामगरियों को दूर करते ह जो प्रत्मान योक तो इस प्रकार को अधारनों से भरा पड़ा है कि कोई भी विपत्ती आई तो कोई भी देवता आ गए उनने उस भिपत्ती को दूर कर दिया तो जो जिनसासन के भक्त हैं उनके लिए सारी दुनिया सहयोगी हो जाती है इसमें कोई आश्यर की बात ऐसी नहीं है इस प्रकार भी इस प्रयोजन की सिद्धी उन अरंतालिक द्वारा होती है परन्तु इस प्रयोजन का आश्ट्री होना योग्य नहीं है इस प्रयोजन से अपना हित नहीं होता परन्तु इस प्रयोजन से कुछ भी अपना हित नहीं होता क्योंकि यह आत्मा कशाय भावों से बाय सामगरियों में इश्ट अनिश्ट पना मानकर स्वयम ही सुख दुख की कलपना करता है कशाय के बिना बाय सामगरी कुछ सुख दुख की दाता नहीं है तथा कशाय है सो सर् पुनस्च इस प्रयोजन के हेतु अरन्तादिक की भक्ति करने से भी तीवरकशाय होने के कारण पापबंध ही होता है ठीक है आगर तुमने इस प्रयोजन से भक्वान की भक्ति की तो पाप बंद का कारण हो गई भक्ती माने जो भक्ती मुक्ती का कारण होना चाहिए थी जिसे भक्ती से तुम्हें केवल गान की प्राप्ती का रस्ता खुलना चाहिए था और उस भक्ती से तुमने पाप बांध लिया कि जिनेंद भगवान के समोस्रण में तो इसलिए आये थे कि मुझे मोक्षमार का रस्ता मिले और हो गया संसार मार कि क्यों कि जिनेंद भगवान का सवरूप नहीं समझा और हम उल्टे सवरूप में चड़ गए तो मिठात की क्रिया हो गई पापकी क्रिया हो गई है ना इसलिए इसलिए अपने को इस प्रयोजन के है तू कौन से प्रयोजन के है तू इंद्री जने सुखुदपन हो दुख का विनास हो इस प्रयोजन के है तू अरहंतादिक की भक्ती करने से तीवर कसाय होने के खारण पाप बंध ही मने ऐसा नहीं है कि कोई वात नी थोड़ा पुर्न न थोड़ा पाप बंधेगा ही कि पाप भी बंधता है और ये पाप भी कौन सा उतकर्ष्ट जातीगा क्यों अन्य छेत्रे कृतम पापं और धर्म छेत्रे कृतम पापं तो यह जो पाप है धर्म छेतर में किया गया पाप है जैसे इसे मैं ऐसा कहता हूँ कि शराब की दुकान पे बैठकर सराब कोई पीए इसमें कौन सी आश्यर की बात है यह जगत का सभाव है राग के स्थान पे कोई आदमी राग करे इसमें कुन सी नई बात है बीत राग के स्थान पे आके कोई राग करे आश्यर तो इसमें है कि जहां आके संसार के सुख दुख छूटने का रस्ता ढूंडने की बात करने ही चाहिए थी जहां के अरहन्द परमिस्यू को देख करके हे भगवान मैं आपके जैसा कब बन जाओं ऐसी भावनों होनी चाहिए थी उहीं जाकर के कह रहे है भगवान तुमने जो कपड़ा लट्ता छोड़े थी विए कहा है बताओ यही अर्थत्व है लोकिक सुक्सामगरी की एक्षा का है जिनको तुम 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 तुच्छे जान कि तुम च्छानवगहजाष ठोल गए ते बताओ कहा है हम थोड़े हलके समतों में कैयरें जिसे आपको मज़ा आ गया बात तो ऐसा ही है जिस संसार को नों ने दुक्का कारान समझा जिस संसार को लोगकाश यही चोड़के चल दिये हम उसी संसार में सुख ढूंडने के लिए उन्हें के पास आए कि मेरा संसार में सुख बता दो तनक इसलिए पाप बंद ही होता है मैं ही को जोड़ दे रहा हूं आपके लिए चलो आगे इसलिए अपने को इस प्रयोजन का अर्थी होना योग ये नहीं कौन से प्रयोजन का अर्थी होना योग नहीं है ए इंद्रिजन सुकी एक्षा करना और अब आप एक हमबर करो कि सवेरे कौपी पेन लेकर के मंदिर के द्रवाजे पर खड़े हो हमने पिसलिए वाज भी कहीती ये वाज और पूचो अब भाज़ा मंदिर काई के लिए आए बहु हाग लोग मंदिर उनी के लिए आये जिसके लिए अर्थी होना योग ये तो अपने गाओं के मंदिर में कुछ विधान कराता हो उससे पूचो भाज़ा आपने विधान काई के लिए कराया देखो हमाय घर में कोई दुख था इसलिए हमने बिधान कराया हमाय घर में कोई सुक्का प्रसंग बना इसलिए हमने बिधान कराया ये तो अच्छी बात है क्यों कि सुख दुख में हम आपने आराध देव के पास नी जाएंगे तो किस के पास जाएंगे लेकिन बे हमाए सुख दुख में साथी हो जाएं बे सुख दुख को बाट लेवें ये मूरकता है काम तो वो ही है लेकर उस काम का प्रियोजन बदलना चाहिए कि बहुत दिन हो गए घर में कोई दिखाई नहीं दे रहा है चलो सांती विधान कर लेते हैं कि थोड़ी सांती हो जाएगी इसके लिए सांती करनी ये सांती विधान का प्रियोजन है इसका नाम है ऐसे प्रियोजन का आर्थी होना योग्य नहीं है अब चक्कर एक है चीजें ऐसी हैं कि आप विस्तार करना सुरू करो तो हजारों चीज़े दिमांगाने लगती है तो प्रवचन का विशे बन जाता है चलो अरंतादिक की भब्ती करने से ऐसे प्रविजन तो स्वय में भी सिद्ध होते हैं अब देखो टोडर मल जी भी प्रसन क्या खड़ा किया था प्रसन क्या खड़ा किया था कि ऐसे प्रविजन की सिद्धी इनके दारा होती है के नहीं और अंतिम उपसंखार बाखे क्या आया क्या होती है अरंतादिक की भब्ती करने से ऐसे प्रविजन तो स्वय में भी सिद्ध होते हैं और बैलेंस के साथ दोनों बाते कह दी गई नहीं होती है ये बात भी खड़ी कर दी गई होती है ये बात भी खड़ी कर दी गई और दोनों की विवक्षा है अपने अपनी ये कह स्पस्ट कर दी गई इसमें का इतराज है बताओ मैंने कितना संतुलित कथा ने अभी कोई होता, ओ, अरहन दाद एक से लोक एक सिद्धी होती है, मिठात, हमें नहीं पढ़ना, अरे भाईया, जहां जो चीज जैसी है, वैसी कहीगी, इसमें कहत राज है, क्यों, पुर्णे सालियों को लोक एक अनकूलता नहीं मिलें, तो किसको मिलेंगी, तो पुर्णे की कि नहीं आए, ऐसा कथन भी नहीं खड़ा करने चीज़े था, है तो हम कहा करें, चलो आगे, अब अपन थोड़ा तेज बढ़ें, नहीं तो ऐसे तो अपन बहुत स्लू हो जाएगे, चलो, इस प्रकार अरंतादिक परम इस्ट मानने योग्य हैं, तथा वे अरंतादिक ही परम मंगल है, उनमें भक्ती भाव होने से परम मंगल होता है, मंग अथार्थ सुख उसे लाती अथार्थ देता है, अथ्वा मंगल होते हैं, इस दोनों प्रकार के अर्थ घटेत होते हैं, सुख को देने वाले और पापों को गलाने वाले, मंगल के दो यह अर्थ हैं ना, सुक को देना और पापों को गलाना और दोनों अर्थों की सिद्धी अरहंत भगवान से होती है ऐसे ही परमेश ठी और परमेश टी दोनों अर्थों की सिद्धी भी उनसे होती है मम अथार्थ पाप उसे गाली या थी अथार्थ गाले दूर करे उसका नाम मंगल है इस प्रकार उनके द्वारा पुर्वोक्त प्रकार से दोनों कारियों की सिद्धी होती है इसलिए उनके परम मंगल पना संभाव है अब देखाव परम मंगल पना संभाव है किसके लिए अरहंत आदिक तो आदिक में मने अरहंत तो आधी दीपक है यह बात कहां तक समझना देव शास्र गुरु अथो ऐसे कहो तो पंच परमेश्थी इन दोनों तक यह बात समझना चाहिए क्योंकि प्रकण तो अरहंत अदिक पंच परमेश्थी के सरूप का चलता था था क्या सकते हो आप कोई अद्राज नहीं है मंद कशाय रूप जो शुब भाव कहा तो फिर इसमें तो तीवर पाप और तीवर राग भी होना अरहंत भगवान के प्रती तीवर राग होना तो अशुब में चल जाए यहां बिवक्षा रूप निर्वर करता है अरहंत आजिक प्रती तीवर भक्ती होना यह अशुब है कैसे कहते है यह शुब हाव है लक्षन तो यही दिया ना तीवर कशाय का नाम विशुद यहां तीवर कशाय का राग था के वल जो विश्यों के प्रती व्यापार है उसक को भी काओ तो हमें उसमें भी आतराज नहीं है लेकिन यहां तीवर मंद का राग था ऐसे अपेक्षानी करना कि उसकी बैसी डिग्री वहां तीवर मंद का राग था विश्यों की आवलमन किसका उसकी आधार से करना मंगला चरन करने का कारण बोल यहां निकट वर्ती होना तो निकट वर्ती होने का राग था क्या लेना इसमें गले में गहां डाल के चलिए समझना अंतरika निकटवर्ते होने कारदी है कि उनके गुड़ें का वीचार करना उनके प्रती उनके कास पास रहना उनके सानिध्य में रहना इसका याम निकटवर्ती होना एक अपने उपयोग देना इस अर्थ भी और उनके मंदिर जाना यह नहीं के ना रूम मेरे करके अपने प्रणाम जो सुद्धे नमो अरियाडम का करना मंदिर जाके और सीदे भोजन साला चले जाना नहीं यह भी नहीं समझना निकटवर्ती होने कार्थ यह है कि प्रेतन पूर्वग जिनेंदर भगवान के दर्शन का प्रेतन करना कि भूजन का विकल्ब तो आए और देव दर्शन का विकल्ब नहीं आए तो यह निकरवर्ती नहीं है यह अच्छी भूंका नहीं है बाने स्रावक की भूंका में जो उसको द्याने करतव हैं उनको निर्वान का विकल्ब उसे नियम से होना चाहिए उसे ऐसा नहीं कहए कि हम विकल्ब में नहीं पढ़ते तो फिर रोटी के विकल्ब में काई को पढ़ते हो लोग के वैपार के विकल्ब में तो पढ़ते हो और इसके विकल्ब के लिए क्या है क्योंकि सब्तीर से आतरा के विकल्ब में नहीं पढ़ते आकुलता नहीं करते है ना तो देवदर्शन भी आकुलता पूड़बग करना है तो माले पास में मंदिर नहीं है तो समय पे उठना फिर समय पे पहुंच जाओ फिर आपकी देने क्रिया डिस्ट्रब नहीं हो क्यों अभी ऑफिस आना पड़ता आठ वजे मंदिर है एक किलो मीटर फिर आने जाने में देर हो जाती है बहुत आकुलता हो जाती है तो हम आकुलता नहीं करते हैं तो सीधु आफिस चले जाते है बहुत सारे लोग ऐसा जवाब देते हैं यह सितलाचार का पूशन है प्रमात का पूशन है क्यों फिर आदा घंडा पहले उठो ना मंदर जाने की इक्षा ये आकुलता है और आफिस जाने की इक्षा ये नरा कुलता है फिर आफिस जाने की इक्षा भी तो आकुलता ही है तो उसको तो सभावभाव कहता है और मंदर जाने के विकल्ब को कहता है आकुलता है तो बुद्धी पर पत्थर पढ़ गए इसलिए ऐसा विचार आता है जिससे तुम्हाई आजीव का सदिती है उसके व्यापार को तो कहता है क्या करें और जिससे परमार सा सथता है उसके व्यापार को कहता है कि सावी तो बिकल्प होता है तो हम तो संडे संडे चले जाते हैं संडे को भी कोई काम हो तो पर दूसी ही के चले जाते हैं तो ऐसा नहीं होना इसका नाम है निकटवर्ती होना अब निकटवर्ती को आप जितने धंग से भी आख्या करना चाहिए तो कर सकते हो चलो मंगलचन करने का कारण निकटवर्ती होने कारते भी है कि मंदिर में तो बैठे हैं और पूरे गाउंगी पंचात लटाए लगाए इसका नाम निकटवर्ती होना नहीं है कि मंदिर में हो तो जिने दर आत्रो आत्रो आतर आतर संभोसट आवानन यह इसका आर्थ है निकट वर्थी होना कि जिने दर भख्वान के मंदिर में हो तो फिर मंदिर में ही रहो उन्हें सही का है के हम इस प्ратज़ लेके अंदर आए हैं कि जिती देर हम आपके समाखंग में रहेंगे उती देर हम विकल पूरव कोई लोके प्रफधशों में नहीं उलचेंगे मुबाईब को साइलेंट मोूड पे डाल के जाएंगे silent wound पे काया को वाफ डाल के जाएंगे silent होते ही वो उपयोग बजलता है समझे इसका नहां में निकट वरती हो आप अनेक प्रकार से उसकी व्याख्या कर सकते हो मंगलचरण करने का कारण यहां कोई पूछे कि प्रथम ग्रंथ के आदी में मंगल ही किया सो क्या कारण है उसका उत्तर सुख से ग्रंथ की समापती हो पाप के कारण कोई विखन ना हो इसलिए यहां प्रथम मंगल किया है यहां तर्क जो अन्यमती इस प्रकार मंगल नहीं करते हैं उनके भी ग्रंथ की समापती तता विखन का होना देखते हैं वहां क्या हेतु है विखन का ना होना देखते हैं वहां क्या हेतु है उसका समाधान अन्यमती जो ग्रंथ करते हैं उसमें मोह के तीब्र उदय से मिथ्यात तो कशाय भावों का पोशन करने वाले बिपरीत अर्थों को धरते रखते हैं इसलिए उसकी निर्विग्न समाप्ति तो ऐसे मंगल किये बिना ही हो यदि ऐसे मंगलों से मोह मंद हो जाए तो वैसा बिपरीत कारे कैसे बने तथा हम भी ग्रंथ करते हैं उसमें मोह की मंदता के कारण यदि ऐसे मंगल ना करें, तो मोह की तीबिता रहे, तब ऐसा उत्तम कारे कैसे बने? यहां तो मंगल अचान नहीं हो, यहीं बढ़िया है, और यहां तो हम परमार्स की बात कहने वाले हैं, तो वो तीबिर कसाय की प्रणाम के साथ कैसे कही जाएगी? तो प्रसम मंगल ही चाहिए, कि मंगल होगा, तो जित्मेती नरा कुलता होगी, जित्ती शांती होगी, तो हमे उसके भी सुख दिखाई देता है, पाप का उदय नहीं दिखाई देता, और कोई मंगल करता है, उसके भी सुख नहीं दिखाई देता, पाप का उदय दिखाई देता है, इसलिए पूर्वोक्त मंगल बना कैसे बने? उससे कहते हैं, जीवों के संकलेश, विशुद, परन्तु विचार करने से कमाना तो धन ही का कारण है रिन का कारण नहीं है उसी प्रकार जिसके पूर्व में बहुत पुन्य का बंद हो उसके यहां ऐसा मंगल की ये विना भी सुख दिखाई देता है परन्तु विचार करने से ऐसा मंगल तो सुख ही का कारण है पाप उदय का कारण नहीं है इस प्रकार पूर्वोक्त मंगल का मंगल पना बनता है ठीक है ये उधारण नहीं तो अपन कई वार समा में कहा जा चुका है कि ये दो अलोग हैं एक के पिताजी लाख रुपे का करण छोड़ गए और एक के पिताजी लाख रुपे छोड़ गए एक दसजार रुपे रोज कमाता है तो कौन कमाता है कि उसको तो करण दिखाई देता हो और इसके पास तो पैसा दिखाई देता है लेकिन असली वाद क्या है कि कमाने वाला कमाई रहा है और गमाने वाला गमाई रहा है तो ऐसे ही कि जो मंगल करता है उसके पुर्ण का पुनश्च वह कहता है कि यह भी माना परन्तु जिन सासन के भक्ते देवा देखें उन्होंने उस मंगल करने वाले की सहायता नहीं की और मंगल ना करने वाले को दंड नहीं दिया तो क्या कारण यह बहुत बड़ी आ प्रसन है इसकी सिकायत बहुत सारे लोगों को रहती है कि साधूं पर ट्यागियों पर इतने उपसर्व होते रहते हैं कोई नहीं चेता अरे वे तो धर्मात्मा है तो उनकी सहायता करने सेवा करने कोई तो आ जाए जैसे वो आ गए थे न ना तो अपने मंदिर तूड़ जाते हैं इतना सब हो जाता है और कोई सहायता करने नहीं आता है तोटो मली उत्तर बहुत बढ़िया दिया उसका समाधान जीवों को सुख दुख होने का प्रबल कारण अपना कर्म का उदय है महत्पूर्ण गा तो यह है कि तुम्हाय क्या निमत नियम से बनेगा उसी के अनुसार बाहिनिमत बनते हैं इसलिए जिसके पाप का उदय हो उसको सहायता निमत नहीं बनता और जिसके पुन्य का उदय हो उसको दंड का निमत नहीं बनता यह निमत कैसे नहीं बनता सो कहते हैं जो देवादिक हैं वे चयुप्षम ज्या किसी काल में होता है, इसलिए यदि उनका जानपना ना हो, तो कैसे सहाय करें, अत्वार दंड दें, और जानपना हो, तब स्वयम को जो अतीमंद कसाय हो, तो सहाय करने के, या दंड देने के परिणाम ही नहीं होते, तथा तीब्र कसाय हो, तो धर्मानुराग नहीं हो सकता, तथा मंद मद्यम कशाय रूप वह कार करने के परिणाम हुए, और अपनी शक्ती ना हो, तो क्या करें, इस प्रकार सहाय करने का, या दंड देने का निमित नहीं बनता, यदि अपनी शक्ती हो, और अपने को धर्मानुराग रूप मद्यम कशाय का उदय होने से बैसे ही परिणाम हो, तथा उस समय अन्य जीब का धर्म अधर्म रूप करतब वे जाने, तब कोई देवादे किसी धर्मात्मा की सहाय करते हैं, अथवा किसी अधर्मी को दंड देते हैं, इस प्रकार कारे होने का कुछ नियम तो है नहीं, ऐसे समाधान किया, यहां इतना जानना की सुख होने की, दुख ना होने की सहाय कराने की, दुख दिलाने की जो एक्चा है, सो कशाय मै है, तथा ततकाल तथा आगामी काल में, दुख दायक है, इसलिए ऐसी एक्छा को छोड़ कर हमने तो एक वीत्राग विसेश ज्यान होने के अर्थी होकर अरहन तादिक को नमस्कार आदी रूप मंगल किया है ठीक है ये उनकी उत्तिस्ट भावना है कि अब भी है हमें दुनिया भर की बातों से मतलब नहीं सुख दुख के विचारों से हमने कोई काम नहीं किया है हमने तो भीत्रा विग्ञानता प्रहों जाने जिसके लिए हमें एक काम कर रहे है अब सुख होगा विवीत्राग तर चेये सुख दुखा का सवाल है ठीक है तुम बैट जो हम कर लेंगा ठाने जासा और खड़े रहते हैं हाँ थर्ड यह है रोल नमबर एक दो तीन चार, पात, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा मन्थन आज फिर गायब बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उन्नीस, बीस स्वरब, 21, 22, 23, 24, सिधार्थ, 25 एक, दो, तीन, चार बच्चे भी आए नहीं है रोल नमबर एक, दो, तीन, चार, पात, छे, देवान्स कल काँ थे भाई, बोलो, अरे इतनी जवर से तो बोल के मुझे सुनाई दे इस वर नहीं है